प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने शनिवार के कार्यक्रम में विश्लेषण जन्म कुंडली का। इस कार्यक्रम के अंतर्गत सुबह के कार्यक्रम के दूसरे हिस्से के साथ उपस्थित हूं। कार्यक्रम शुरू करने से पहले बता दूं, प्रत्येक कर्म के मूल में कोई ना कोई संकल्प होता है और प्रत्येक संकल्प के मूल में कोई ना कोई फल की कामना होती है। न तो बहुत ज्यादा कर्म के फल का प्राप्त होने का भाव दिमाग में हो या मन में हो, न तो निष्काम कर्म का। यहां पे भगवान मनु ने बड़ी अच्छी बात कही है कि आप जो कर, आप जो कृत्य कर रहे हैं उससे अवश्य ही कोई संकल्प होता है, उसमें कोई ना कोई संकल्प अवश्य होता है कि मैं ये काम इस संकल्प की सिद्धि के लिए कर रहा हूं, और उस संकल्प में किसी न किसी फल के प्राप्ति की कामना होती है। पर वो कामना हमेशा ही ईश्वरत्व के गुणों को विकसित करने के लिए और ईश्वर के चरणों में उस कामना का अर्पण करने में होना चाहिए। वो आपके अपने लिए नहीं होना चाहिए, जगत के कल्याण के लिए होना चाहिए। क्लियर है? आइए मैं इस कुंडली पे लेके आता हूं। यहां ये कुंडली सुबह में मैंने vrishchik lagn ki kundli बनी थी, थोड़ी कमजोर थी कुंडली। कई बार लोग कहते हैं पंडित जी आप कमजोर कुंडली को कमजोर भी नहीं कहते। हालांकि इस कुंडली की सबसे अच्छी बात यह है कि केंद्र के अधिपति होकर के केंद्र में बैठे हैं और धनेश धन भाव को देख रहे हैं। इस कुंडली को पाप कर्तरी लगा है, इस वजह से परेशानी यहां से बनी रहेगी, दिमाग अव्यवस्थित, और ऊपर से चंद्रमा भी नीचा विलासी थे, भाग्य भंग योग लगा रहे थे, शनि से दृष्ट होने के कारण थोड़ी सी परेशानी इनको यहां से भी थी। बुध और शुक्र इस कुंडली के लिए बहुत अच्छे नहीं होते, दोनों से चंद्रमा दृष्ट थे, इस वजह से, और चूंकि भाग्य भाव पे शनि की दृष्टि थी, इस वजह से bhagya ka labh कमजोर भी हो रहा था। पंचम भाव पे शनि और मंगल का प्रभाव था, पंचम भाव पे किसी भी शुभ ग्रह की कोई दृष्टि नहीं थी, पंचमेश गुरु के ऊपर भी किसी शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं थी, इस वजह से भी कुंडली कमजोर सिद्ध हो रही थी। एकमात्र मजबूती कि जन्म कुंडली में कम से कम, आ, गुरु केंद्र में थे, बहुत सारे दुर्योगों का वो शमन वैसे भी कर देते हैं। navmansh kundli में चतुर्थ भाव का अधिपति शनि यहाँ के लग्नेश बन रहे थे और यहाँ के लग्नेश होकर के वो लग्न को देख रहे थे, इस वजह से वो देर से ही सही, vilamb ही सही, पर प्रामाणिकता के साथ वो अपना काम अवश्य करवाएंगे। यहां पे मंगल के साथ शुक्र का बैठना व्यक्ति को कामोत्तेजक भावनाओं से लिप्त रखता है। शुक्र अगर स्वग्रही नहीं होते और मंगल अगर भाग्य भाव के में नहीं बैठे होते, दशम भाव के अधिपति होकर के, यहां चंद्रमा नीचा विलासी थे और यहां पूर्णतया नीच के हो गए, इस वजह से कारोबार में भी दिक्कत होती है और एक जगह टिक करके व्यक्ति काम नहीं करता, दूसरों के लिए उसको आ, काम करते देखा जाता है। पर इस कुंडली के आधार पर मैं इतनी बात कह सकता हूं, लग्न और नवांश के आधार पर आपको खुद का कारोबार अवश्य ही करना चाहिए। जब तक आप खुद का काम नहीं करेंगे तब तक ये आपके अंदर की विलक्षणता प्रभावित और कमजोर होती रहेगी। निसंदेह आपकी कुंडली में मंगल के साथ शुक्र हैं, damptya में और पत्नी के साथ भी अगर कारोबार कुछ स्थापित करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। आपकी कुंडली navmansh kundli में लग्न के अधिपति का लग्न को देखना, rahu की दृष्टि लग्न पे और शनि की दृष्टि लग्न पे, मंगल जन्म कुंडली में इस कुंडली में बैठे हैं नवम भाव में, जो कई बार कम्युनिकेशन के बीच में गड़बड़ी देते हैं और कई बार व्यक्ति पत्नी की इच्छा की पूर्ति कमजोर बार कर पाता है। dashmansh kundli में भाग्य भाव के अधिपति का लग्न में बैठना, मित्रवत और गुरु से परिवर्तन के साथ ये व्यक्ति की कुंडली बहुत अच्छी होगी। निसंदेह इस कुंडली में व्यक्ति कार्मिक है पर उसको वक्त अच्छा नहीं मिल रहा है। rahu का बारह में मित्र की राशि में या अपनी राशि में बैठना, सूर्य का पंचम भाव को देखना, पंचमेश का नीच का होना, गुरु और सूर्य का प्रभाव पंचम भाव पे, इस वजह से देर सवेर व्यक्ति अपने मेहनत का परिणाम अवश्य ही प्राप्त कर लेगा, इसकी मैं गारंटी दे सकता हूं। सप्तम भाव के अधिपति जो व्यापार भाव के अधिपति हैं छठवें में जा रहे हैं और सप्तम भाव के बाद अष्टम भाव के अधिपति भाग्य को कमजोर भी कर रहे हैं। इस कुंडली में केंद्र में गुरु और मंगल का प्रभाव तो नहीं है, पर त्रिकोण में सूर्य का प्रभाव अवश्य मिल रहा है। पंचम भाव के अधिपति नीच के हैं, जिनका नीच भंग कम से कम मंगल के केंद्र में होने के कारण हो रहा है, क्योंकि मंगल यहां केंद्र में बैठे हैं। लग्न कुंडली में गुरु की दृष्टि धन भाव पे, नौ dashmansh kundli में लग्नेश की दृष्टि लग्न पे, dashmansh kundli के बाद navmansh kundli में लग्नेश की दृष्टि लग्न पे, लग्न के अधिपति पंचम में। प्रवृत्ति कमजोर नहीं है, आयु कमजोर नहीं है, सत्तर वर्ष से व्यक्ति की आयु अधिक होती है। navmansh kundli में चंद्रमा यहां पे वृश्चिक के बैठे, यहां मीन के बैठे हैं, जिसके अधिपति मंगल यहीं सन्निकट त्रिकोण में बैठे हैं और मैं समझता हूं कि rahu से दृष्ट हैं। अवस्थागत ये कुंडली कर्म क्षेत्र को भले ही देर से एक्टिव करेगी, पर व्यक्ति के पास बल बहुत सारा है, वो अगर मेहनत कर दे तो बहुत सारी चीजें इकट्ठा कर सकता है। द्वितीय भाव के अधिपति जन्म कुंडली में गुरु हैं, उच्च के होकर के बैठे हैं बुध के साथ, जो इस कुंडली का अष्टमेश है। ससुराल से धन, ससुराल गंभीर और दूसरों को दे करके अटक जाने का काम, ये आपकी कुंडली में हो सकता है। दूसरों को कभी पैसा मत दीजिए। स्वास्थ्य आपकी कुंडली में ठीक है, नेत्र जनित बीमारियां इस कुंडली में दिख रही हैं। सप्तम भाव में शनि का बैठा होना आपको navmansh kundli में शत्रुओं से बचाने का काम करेगा। आमतौर पे हम लोग कई बार ये कह देते हैं कि सप्तम भाव में शनि मंगल rahu Ketu बैठे हैं तो खराब होता है, पर वस्तुतः सप्तम भाव में अगर पापग्रह बैठे हों तो ये बात याद रखनी चाहिए कि आपकी सुरक्षा दुश्मनों से होती रहती है और वो कम से कम ससुराल में व्यक्ति को प्रतिष्ठापन्न अवश्य बना देता है, उसकी आदर की जो स्थिति होती है वो समाज में और ससुराल में बनी रहती है। vivah अगर कभी भी करना हो तो इस कुंडली के आधार पे मेष राशि की जातिकाएं और तुला राशि की जातिकाएं, इसके अतिरिक्त मीन राशि की जातिकाएं बहुत अच्छी होंगी। vivah के लिए दक्षिण और पूर्व की दिशा बहुत अच्छी रहेगी। damptya में पत्नी थोड़ी उम्र में बड़ी, कड़वी, कठोर, मजबूत आ सकती हैं, उनकी हड्डियां मजबूत होंगी और वो लंबी आ सकती हैं। अवस्थागत केंद्र में शनि का शत्रु घर में बैठना, चंद्रमा का नीच का होना, इस कुंडली के लिए चंद्रमा का बहुत अच्छे भाव का अधिपति नहीं होना, पर गुरु से दृष्ट और सूर्य भी गुरु से दृष्ट हैं, इस वजह से वो वैचारिक रूप से भले ही सत्य बोलने वाली हो सकती हैं, पर वो गलत बोलने वाली नहीं होंगी, वो झूठी नहीं होंगी। मानसिकता और दार्शनिकता उनकी बरकरार रहेगी। कुल मिलाकर के मैं समझता हूं कि सफल तो संपूर्णतया नहीं, पर एक श्रेष्ठ damptya का योग इस कुंडली में अवश्य लगा है। जन्म कुंडली में अगर कोई भी ग्रह केंद्र में थोड़ा बैठ जाता अच्छा वाला, जैसे शनि भी ठीक नहीं बैठे, लग्न को देख रहे हैं तो हाँ बढ़िया है, आयु अच्छी मिलेगी, पर कोई शुभ ग्रह अगर सप्तम भाव को देख लेता, हालांकि सप्तमेश पे गुरु और बुध की दृष्टि जरूर है, इस वजह से देर से ही सही, पर इस damptya का एक बार पत्नी के जीवन में बड़ा ही सफल योगदान होता है, जो व्यक्ति जीवन भर याद रखता है। damptya खराब नहीं कहूंगा, अच्छा कहूंगा। आपकी कुंडली मंगलिक नहीं है, इस वजह से ठीक है। योगा योग में लग्न के अधिपति का पंचम में बैठना, लग्न के अधिपति का जन्म कुंडली में लग्न को देखना बहुत बढ़िया। धन के अधिपति का उच्च का होना, पर यह दारिद्रता के साथ, vilamb के साथ, कंपटीशन के साथ और रोग के साथ जीवन को आगे बढ़ाते हैं। संबंध टूटता नहीं है, vivah टूटेगा नहीं। तृतीय भाव के अधिपति का तृतीय को देखना और चतुर्थेश के साथ, ऐसी स्थिति में माता का, सास ससुर का, इन लोगों का संबंध ठीक होता है। कई बार जो ससुराल के क्षेत्र के रिश्तेदार होते हैं उनके साथ भी संबंध संबंध ठीक ठाक होता है, थोड़ी बहुत डिप्लोमेसी होती रहती है। चतुर्थ के भाव के अधिपति नवम में बहुत बढ़िया है। पंचम के अधिपति जन्म कुंडली में छठवें में गुरु के संग बैठे हैं, धनेश के साथ और लाभेश के साथ बैठे हैं। मैं समझता हूं कि धन हानि कभी कभी अवश्य होगा, जो पेट से संबंधित समस्याओं पे खर्च करवाता रहेगा। छठवें भाव के अधिपति का जन्म कुंडली में नीच का होना साहस, बल, पराक्रम और ऊर्जा कमजोर करता है, मन अव्यवस्थित रहता है और मन को समझने वाला व्यक्ति कई बार नहीं होता, खुद का ही दुश्मन कई बार बन जाता है, अपने ही निर्णय उसे काट खाते हैं। इस वजह से निर्णय लेने से पहले अवश्य ही विचार करिएगा। सप्तम भाव में शत्रु ग्रह का बैठना और परिवर्तन के साथ vilamb से, और कई बार पत्नी प्रेम करने वाली होती है पर बोलती बड़ी कम है, एडमिट नहीं करती, उम्र में बड़ी या बहुत ही ज्यादा अंतर नहीं होता। ऐसे सामान्यतया damptya में परिवर्तन के साथ है बारहवें के साथ, तो damptya का सुख मिलता है। थोड़े कठोर संबंध होते हैं, दर्द के साथ बीतते हैं।
सातवें भाव के बाद अष्टम भाव के अधिपति जन्म कुंडली में विपरीत rajyog शत्रु के घर में बैठे हैं, सूर्य से दृष्ट हैं जो सप्तमेश है। इस वजह से सप्तमेश अष्टमेश का संबंध कई बार व्यक्ति को बहुत ही ज्यादा चिंता करने के लिए व्यग्र कर देता है, या व्यग्र जैसे होता है ना, क्या बोलते हैं, गायत्री जप में एक बात आती है, व्यग्र चित्त हतो जप, चित्त जो व्यग्र है तो वो जप का फल नहीं देता। तो ठीक उसी तरीके से अगर आप कोई भी काम करने चलते हैं और आपका चित्त व्यवस्थित नहीं है तो निस्संदेह वो आपकी दिनचर्या को तो खराब करता है, उस पल को भी खराब करता है जिस पल में वो काम किया जा रहा है। व्यवस्थित होइए, अनुशासित होइए, अपने अध्ययन की स्थिति को बढ़ाइए और गंभीर होइए। गुरु और बुध आपको बहुत ज्यादा प्रतिपालक और पोषक बना रहे हैं। कई बार व्यक्ति दूसरों के लिए अपनी दिनचर्या भी खराब करता है और अपने आप को अनुशासित होने से बचा लेता है, या कई बार अपना धन खर्च कर बैठता है। कई बार किसी को भी वो ना नहीं कहता, इस वजह से भी कई बार पिछड़ जाता है। अष्टम भाव के बाद नवम भाव ठीक है, कम से कम भाव का अधिपति यहां बैठा है, इस भाव से केंद्र में गुरु बुध बैठे हैं तो कमजोर नहीं होगा। दशम भाव कमजोर हो रहा है, इस वजह से भी कारोबार कमजोर हो रहा है। एकादशवां है, अनुभव देना चाहता है, इस वजह से आपको अभी वो दे रहा है। बारहवां जन्म कुंडली में बताया ही परिवर्तन योग है, सामान्यतया वो बहुत ज्यादा ठीक नहीं है। नेत्र की समस्या और पेट की समस्या इस कुंडली की एक प्रधान समस्या में से एक देखी जा सकती है। रक्त का भी ख्याल रखना चाहिए। बाकी की चीजें तो मैं सामान्य ही देख रहा हूं। एक बात और बता देता हूं, इस कुंडली में मेहनत की आवश्यकता है और दूसरे, इस कुंडली में धन की समस्या कभी भी नहीं होगी, मैं ये बात पक्के तौर पे कह सकता हूं। बाकी की चीजें यथावत हैं। इस कुंडली में दशाओं में बुध की दशा बहुत अच्छी रहेगी, पापक भाव के अधिपति होने के बावजूद। चंद्रमा की दशा भाग्य को कमजोर और बाहर जाने का इशारा। navmansh kundli के अष्टम भाव के अधिपति यहां भी vipritrajyog में हैं, बुध vargottam हो रहे हैं। चंद्रमा अपनी राशि में नीच की तरफ बढ़ रहे थे, यहां पूर्णतया हो गए। मंगल यहां मीन राशि में बैठे थे, मित्र की राशि में, यहां वो सामान्यतया कमजोर जा रहे हैं। इस वजह से अनुकूलताओं में प्रतिकूलता जुड़ जाती है। इसके बाद navmansh kundli के बाद dashmansh kundli में शनि आपको मेहनत करवाएंगे। शनि और गुरु का संबंध है, पिता जो काम करते आए हैं कई बार आप उसमें भी सहयोगी बन सकते हैं, वो काम भी आप उठा सकते हैं। मंगल के साथ नीच के, चंद्रमा के नीच के बैठे हैं और शुक्र गुरु के संग बैठे हैं। अनुभव इकट्ठा करिए और आगे बढ़िए। अभी कम से कम आपको 2027 के फरवरी तक का वक्त आपको देना ही होगा। तब तक के लिए एक बात और बता देता हूं, घर परिवार सगा संबंधी इस कुंडली में थोड़े कमजोर आपको सहयोग में देंगे, मतलब उनके लाभ की स्थिति थोड़ी कमजोर है। भाग्य भाव कमजोर हो रहा है, इस वजह से भाग्य और ईश्वर का आशीर्वाद थोड़ा कम सा है। शिव जी की पूजा करिए, बेलपत्र अर्पित करिए। भगवान शिव की पूजा आपको बहुत सारे दुर्गम रास्ते से बचा करके लाभ का रास्ता दिखा सकती है। इस कुंडली में चतुर्थी का व्रत बिल्कुल ही फायदेमंद होगा। गणेश जी की स्तुति बहुत ही लाभदायक होगी और चंद्रमा इस कुंडली में कमजोर नहीं है, पक्ष के बल से कमजोर होते हैं तो बहुत कमजोर हो जाते हैं, कम से कम वो पक्ष के बल से मजबूत हैं, इस वजह से देर से ही सही पर आपको धन दे देंगे। कोई भी काम करना होगा, चंद्रमा और शनि की दशा साथ ही साथ गुरु की दशा आपके लिए फायदेमंद होगी। इस कुंडली में कमजोरी से अगर कोई भी ग्रह की दशा बीतेगी तो सूर्य कमजोर थोड़े से हो सकते हैं, हालांकि इस कुंडली के लिए कारक होते हैं पर वो भाव से कमजोर हैं और उनके ऊपर किसी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं है, वो लगातार आपको चिंता में डाल रहे हैं। चंद्रमा 25% का परिणाम कर रहे हैं, मंगल और बुध 100% काम करेंगे और बहुत अच्छे भी रहेंगे। गुरु आपकी कुंडली में अनुभव सीखने के बारे में कहेंगे, इस वजह से उनकी दशा में सीखने का काम करिएगा। अभी बोलिए कम, गुरु की दशा में है, अनुभव प्राप्त करिए। जितना ज्यादा हो सके कम पैसों पर नौकरी करने की आवश्यकता है। मल्टीपल वर्क किया करिए, बहुत सारे जगह पे काम किया करिए, शिफ्ट में काम अपना बढ़ाइए, मेहनत बढ़ाइए, क्योंकि नहीं करेंगे तो गड़बड़ी होगी। और शुक्र आपकी कुंडली में वृद्ध हैं, सुख और ऐश्वर्य का जो प्रभाव है वो थोड़ा कम सा है, देर से है, vilamb से है। damptya में भी कई बार बहुत जल्दी व्यक्ति थक जाता है। राहु और केतु की स्थितियां आपकी कुंडली में सामान्यतया थोड़ी कमजोर रहेंगी, पर उनका सुख आपको मिलता रहेगा थोड़े बहुत मिश्रण के साथ। क्लियर है? तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।